नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, शुरुआत करते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन से। कल जिस तरीके का मार्केट का सेशन रहा, आ, मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड चल रहा था जिसमें कोई भी डायरेक्शन नहीं थी, एक डायरेक्शन लेस मार्केट चल रहा था, ऊपर की साइड नीचे की साइड नहीं जा रहा था क्योंकि मार्केट को एक वेट था कि एफओएमसी मीटिंग के रिजल्ट क्या रहेंगे और उनमें क्या अनाउंसमेंट होगी और उसका इम्पैक्ट किस तरीके से पड़ेगा। मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड इस तरीके का रहा कि बिल्कुल एंड होते होते मार्केट ने बिल्कुल जो लास्ट कैंडल थी ये मार्केट ने एक अपसाइड ट्रेंड दिखाकर यहाँ पर क्लोज करी, पर इसका कोई मतलब नहीं रह जाता क्योंकि जो असली जो ट्रेंड शुरू होना था वो एग्जैक्ट साढ़े ग्यारह बजे शुरू होना था और उससे पहले का जो भी ट्रेंड था वो मायने नहीं रखता। उसके बाद जैसे ही मार्केट स्टार्ट हुआ तो प्राइसेस में एक क्रैश आया और प्राइसेस नीचे। आज हम देख रहे हैं कि जो ओपनिंग है वही सेवन हंड्रेड पॉइंट्स नीचे मार्केट ने एक स्टार्ट लिया है और इतनी मेजर गैप डाउन ओपनिंग काफ़ी टाइम बाद हमें देखने को मिली है गोल्ड के प्राइसेस में। यहाँ पर प्राइसेस ओपन हुए हैं और तब से लेकर अभी तक एक सेलिंग प्रेशर ही बना हुआ है इसमें। करंट प्राइस 47,694। आगे क्या चांसेस रह सकते हैं और किस तरीके से हम इसे देख रहे हैं, उन सब चीज़ों पे अभी हम बात करेंगे। देखिए, दो दिन से जो एक साइडवेज ट्रेंड था उसका रीज़न यही था जिसकी पॉसिबिलिटी को हम डिस्कस भी कर रहे थे कि ऐसा हो सकता है कि मार्केट एक डल ट्रेडिंग को कंटिन्यू रखे जब तक एफओएमसी मीटिंग के इंटरेस्ट रेट को लेकर कुछ भी डिसीजन आउट नहीं हो जाता। मार्केट ने एक डाउन साइड को लेकर रिएक्ट किया, प्राइसेस काफ़ी नीचे, और अभी मार्केट ने जो ओपनिंग दिखाई है इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पर एक प्राइस लेवल था 48,000 के जस्ट ऊपर, बहुत मेजर सपोर्ट प्राइस था जिसके काफ़ी नीचे मार्केट ने अपनी ओपनिंग दिखाई है। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट यहाँ से सपोर्ट नहीं ले सकता, उसके चांसेस बने हुए हैं, पर फिर भी आ, कोशिश ये अब करनी चाहिए कि मार्केट में आपको जितने भी ऑप्शंस मिलें तो सेलिंग के लिए आपको फाइंड आउट करने हैं। और ये भी नहीं कि करंट प्राइस पे आप सेल कर दें। मार्केट में या तो कोई रिकवरी है एक अच्छे प्राइस पर हमें मार्केट मिले तो हम सेल करें, या फिर थोड़ा सा वेट करें। आज मतलब आज का दिन तो नहीं, मंडे से हम स्टार्ट कर सकते हैं सेल करना, तो उसके लिए हमें वेट करना है। देखिए, बाइंग की कॉल आप जो भी लेंगे वो थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की भी रह सकती है। आप किसी भी प्राइस पर आप अगर एंटर करते हैं चाहे वो करंट प्राइस हो। हो सकता है कि ये प्राइस वापस ना आए और यहाँ से अभी काफ़ी नीचे के लिए मार्केट कंटिन्यू चलता रहे। थोड़ा सा और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का एक ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो मार्केट में एक इस तरीके का एक साइडवेज ट्रेंड, कोई बहुत मेजर अपसाइड या डाउन साइड नहीं, एक फ्लैट ट्रेडिंग है, कहीं पर भी प्राइस मूव नहीं कर रहे। और ख़ास तौर से अगर सिर्फ कल की हम बात करेंगे तो मार्केट ने एक ही इतनी छोटी सी रेंज थी जिसमें मार्केट ट्रेड कर रहा था, एक 200 पॉइंट की रेंज। जो ओपनिंग ही आज हुई है वो 700 पॉइंट नीचे हुई है, करेक्शन जो है वो कंटिन्यू है मार्केट में। तो एक सेलिंग देखिए, अगर आपकी कोई सेलिंग की आपकी पोजीशन है, जो बायर्स हैं और जो सेलर्स हैं, मैंने दोनों को ही वैसे कल रिकमेंड करा था कि अपनी पोजीशन को कैरी ओवर ना करें, वो थोड़ा आपके लिए ज़्यादा रिस्की हो भी सकता है। मार्केट में जिस तरीके से हमने डाउन साइड देखी, ऐसी एक्सपेक्टेशन अपसाइड के लिए भी बनी हुई थी, किसी भी साइड मार्केट ओपन हो सकता था। और ये एक टर्निंग पॉइंट रहता है कई बार मार्केट के लिए कि प्राइसेस जो हैं वो इसके बाद एक डायरेक्शन में फ़्लो करना शुरू कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आपकी कोई पोजीशन नहीं थी, ख़ास तौर से जो लॉन्ग पोजीशन होल्डर है, तो वो ज़रूर अपने आप को सेफ फील कर रहे होंगे। और जो सेलर्स हैं, देखिए पोजीशन तो उन्हें भी वैसे होल्ड नहीं करनी चाहिए थी, बट अगर उनका कुछ भी फंड मैनेजमेंट कितना स्ट्रॉन्ग है, किस तरीके से वो अपने फंड्स को मैनेज करते हैं, तो उस चीज़ को देखते हुए अगर उन्होंने होल्ड किया था और वो प्रॉफिट में है, तो वो अपनी पोजीशन को अभी आगे के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की अभी हम बात करेंगे, थोड़ा सा आगे चलते हैं एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो प्राइसेस में एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला, प्राइसेस ऊपर गए, वहाँ से करेक्शन, ये साइडवेज ट्रेंड, और मार्केट ने यहाँ पर फिर अपनी ओपनिंग की है और तब से लेकर अभी तक एक सेलिंग प्रेशर जो है वो कंटिन्यू है और आगे डाउन साइड की अभी उम्मीद की जा रही है। पर आ, किसी भी अगर आप बाइंग को लेकर थोड़ा ये सोच रहे हैं कि हमें कहाँ पर बाइंग के लिए एंट्री करनी चाहिए, तो मैं ये समझता हूँ कि नेक्स्ट वीक हम बाइंग को ज़रूर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, पर इस हफ्ते अभी, और वो भी मतलब इंट्राडे के लिए कुछ कॉल्स हो सकती हैं, पर ओवरऑल ट्रेंड जो है वो निगेटिव ही है, प्राइसेस जो है वो नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं। कोई भी लॉन्ग पोजीशन को होल्ड करना वो थोड़ा सा ज़्यादा गलत ज़रूर रह सकता है। मार्केट रिकवरी दिखा सकता है नेक्स्ट वीक में किसी भी दिन, तो वो भी सिर्फ इंट्राडे के लिए हम उस कॉल को ले सकते हैं। और ओवरऑल ट्रेंड अगर आपकी कोई पोजीशन है, पोजिशनली अगर आपने कोई सेलिंग की कॉल ली हुई है तो आप उसे कंटिन्यू रख सकते हैं। थोड़ा सा और आगे चार घंटे के टाइम फ्रेम पे वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का एक ट्रेंड नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो प्राइसेस में एक स्टेप बाय स्टेप एक अपसाइड ट्रेंड हमें देखने को मिला और उसी तरीके से अगर इस ट्रेंड को हम देखें, देखिए चार घंटे का टाइम फ्रेम जो होता है वो ट्रेंड को इंडिकेट करता है, उससे पहले के जितने भी टाइम फ्रेम होते हैं वो इंट्राडे के लिए आपको थोड़ा सपोर्ट करते हैं कि प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं। पर अल्टीमेटली इसमें एक जो अप ट्रेंड था वो तो काफ़ी पहले एंड हो गया था। यहाँ पर फिर हम एक करेक्शन को अब देख रहे हैं। इंट्राडे में आ, कोई अगर बाइंग आती है तो उसे ज़रूर हम डिस्कस कर लेंगे, पर प्राइसेस जो है वो काफ़ी स्पीड से नीचे की तरफ जा रहे हैं। Current price 47,649। Next support कहाँ है? देखिए इसका नेक्स्ट सपोर्ट अभी जो है वो भी एक मेजर सपोर्ट है, पर वो है क्लोजिंग के बेसिस पे। कोई भी क्लोजिंग अगर मार्केट की 47,450 के नीचे अगर हो जाती है तो ये और ज़्यादा डाउन साइड को इंडिकेट करेगा। अभी इस प्राइस से ये काफ़ी मेजर सपोर्ट लेवल है, अभी इस प्राइस से मार्केट करीब 200 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है और यहाँ से 200 पॉइंट और नीचे आकर उसके नीचे अगर मार्केट क्लोज हो जाता है तो हम आने वाले दिनों में और ज़्यादा एक सेलिंग प्रेशर एक्सपेक्ट करेंगे Gold MCX पे। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू सामने नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो एक सेलिंग और फिर स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन, एक अपसाइड, प्राइसेस में एक अप ट्रेंड और यहाँ से फिर मार्केट में एक सेलिंग, जिसमें जब ये एक पार्ट था कंसोलिडेशन का, इसी चीज़ को हम डिस्कस करके एक एग्जांपल सेट कर रहे थे कि यहाँ पर भी इस चीज़ के चांसेस रह सकते हैं कि मार्केट ये एक टर्न ले सकता है। तो वो करेक्शन जो है वो अभी तक कंटिन्यू है और उस टाइम कई सारे मैसेज ऐसे भी आते थे कि मैं क्यों इस लेवल पे सेलिंग कह रहा हूँ। देखिए वो कंसोलिडेशन का पार्ट था, वो बाइंग नहीं थी, मतलब कोई अप ट्रेंड नहीं था। अप ट्रेंड को और कंसोलिडेशन को, इन दोनों में थोड़ा सा एक डिफरेंस जो है वो हमें समझने की ज़रूरत है। प्राइसेस यहाँ से नीचे जाने के लिए कोशिश कर सकते थे, जो अभी तक मार्केट में आप अगर देखेंगे जो इसका एक हाईएस्ट प्राइस टच हुआ था वहाँ से मार्केट करीब 2000 या 2200 पॉइंट टूट चुका है और ये चीज़ अभी भी रुकेगी या नहीं रुकेगी ये भी कहना अभी भी मुश्किल है। उसका रीज़न यही है कि इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है, जो मेजर सपोर्ट लेवल है, उसके काफ़ी पास मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है और उसके नीचे कोई भी क्लोजिंग होना और ज़्यादा इसके डाउन ट्रेंड को एक्सटेंड करेगा। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अब हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब या फिर आने वाले सेशंस में इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहला और एक काफ़ी इम्पोर्टेंट प्राइस है वो है यहाँ से अगर मार्केट कुछ भी टर्न लेता है तो एटलीस्ट इसे 48,000 को अब ब्रेक करना होगा इंट्राडे में, और इसके ऊपर एक जो प्राइस है वो अभी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर मार्केट का सस्टेन होना हमें देखना होगा। ये प्राइस हो गया 48,000 और इसके ऊपर जो प्राइस है वो लगभग यहाँ पर है, ये प्राइस है 48,340। ये दोनों प्राइसेस सिर्फ इंट्राडे के लिए हैं। ये प्राइस तो फिर भी चेंज होता रहेगा, हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तब ये प्राइस कुछ और हो चुका हो 48,000 का, पर ये प्राइस आज के लिए आ, यही रहेगा 48,340। इसके ऊपर अगर मार्केट क्लोजिंग दिखा देता है तो ही इसमें कोई स्ट्रेंथ बन पाएगी। क्लोजिंग या फिर मार्केट सस्टेन भी कर जाता है कि तीन चार घंटे के आसपास अगर मार्केट ने सस्टेन कर लिया तो भी ये मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ दिखा सकता है जो आने वाले कुछ दिन तक रह सकती है। एक इंपॉर्टेंट लेवल जो बहुत इंपॉर्टेंट, जो इसमें एक अप ट्रेंड को वापस ला सकता है, वो ये प्राइस है एग्जैक्ट 49,000। इससे पहले किसी भी एक मेजर अप ट्रेंड की उम्मीद करना वो थोड़ा सा गलत ज़रूर होगा। ये प्राइस इस तरीके से हम कंसिडर कर रहे हैं, ये प्राइस अगर ब्रेक होता है और मार्केट यहाँ कहीं सस्टेन कर लेता है तो ये थोड़ी सी और अपसाइड को दिखा सकता है। हो सकता है कि तीन सौ चार सौ पॉइंट की एक अपसाइड मूवमेंट देखने को और मिल जाए। उससे पहले अगर मार्केट यहीं कहीं पर ट्रेड करता रहता है तो एक सेलिंग प्रेशर बना रहेगा, जिसमें हमारा एक जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है forty seven thousand four hundred fifty, ये मार्केट में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके नीचे कोई भी क्लोजिंग होना मार्केट में एक और डाउन साइड को आगे के लिए इंडिकेट करेगा। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो अभी हमने डिस्कस किए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आने वाले टाइम में आ, ये प्राइस 47,450 के नीचे क्लोजिंग ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।